Welcome to you all at my YouTube channel Study Time with S.K. Hello, this is Sonali Kumari और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं C H E three L chemistry lab one का पार्ट टू है, जहां पर ब्लॉक टू के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप देखने वाले हो। पार्ट वन के अंदर हमने ब्लॉक वन से रिलेटेड सारे पॉइंट्स देख लिए हैं, तो अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जा करके उस वीडियो को देख सकते हो। यहाँ पर सारे वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और ये वो पॉइंट्स हमने पिछली बार के एग्जामिनेशन की बेसिस पे प्रिपेयर किया है, तो आप इनकी फ़ोटोज़ लेकर के अपने पास रख लीजिए ताकि आप जब एग्ज़ाम देने जाएँ वहाँ पर भी इसकी preparation कर सकें। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आपको सभी के लिए प्रिपेयर करना है। आपको पता है कि आपका एग्जामिनेशन जो है वो ऑब्जेक्टिव आने वाला है, एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, तो सारे पॉइंट्स आपको फैक्ट टू फैक्ट पता होने चाहिए। यहाँ पर पॉइंट नंबर 61 है जिसे थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। ये है आयोडीमेट्री और आयोडोमेट्री, दोनों में बहुत डिफरेंस है। आयोडीमेट्री क्या होता है, इसके अंदर टाइट्रेशन किया जाता है आयोडीन के साथ, टाइट्रेशन किया जा रहा है आयोडीन के साथ, एज अ टाइट्रेंट है यहाँ पर आयोडीन। लेकिन आयोडोमेट्री के अंदर क्या होता है, यहाँ पर टाइट्रेशन में आयोडीन प्रोड्यूस होता है। दोनों में बहुत डिफरेंस आप देख रहे हो। एक जगह टाइट्रेशन में आयोडीन को यूज़ किया जा रहा है एज अ टाइट्रेंट और आयोडोमेट्री के अंदर टाइट्रेशन से ही आयोडीन प्रोड्यूस हो रही है, तो दोनों में बहुत डिफरेंस है और छोटी सी बात है, इसे आपको याद रखना पड़ेगा, थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला चीज़ है ये, इसीलिए हमने इसको दो पॉइंट बना करके यहाँ पर लिखा है। यहाँ पर देखिए हमने एक क्वेश्चन भी यहाँ पर दे दिया है कि what is end point in iodometric titration. Iodometric titration में एंड पॉइंट क्या होता है, तो एंड पॉइंट आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन में वो होता है जब आयोडीन का जो लिबरेट हो रहा है आयोडीन, जो आयोडीन प्रोड्यूस हो रहा है वो सीज हो जाए या प्रोड्यूस ना हो, और तो वो जो पॉइंट होती है वो एंड पॉइंट होती है आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन के अंदर। सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, इसीलिए हम आपको कह रहे हैं बार बार। बियर्ड लैमेट लॉ 69 नंबर का पॉइंट और 68 नंबर का पॉइंट दोनों ही इंपॉर्टेंट है। सी एच ई वन में भी आपने इसके बारे में स्टडी किया है तो वहाँ से आपको थोड़ी बहुत तो हेल्प मिलेगी ही, और यहाँ पर जो भी उसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं हमने पॉइंट वाइज यहाँ पर आपके लिए इंक्लूड कर दिया है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 70, इसको आप थोड़ा सा समझ लीजिए। ये एक ब्लॉक डायग्राम है आपका, क्लोरीमीटर का सिस्टमेटिक डायग्राम यहाँ पर हमने प्रेजेंट की करने की कोशिश की है और इस क्वेश्चन को किस तरीके से पूछा जा सकता है वो आप देख लीजिए। ये जो ब्लॉक डायग्राम है इसी तरीके से बनाया होगा और कोई भी एक एलिमेंट, जैसे मैंने यहाँ पर स्लिट को यहाँ पर आपके लिए ब्लैंक कर दिया है या फिर मीटर को ब्लैंक कर दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि इस जगह पर और इस जगह पर, यानी कि वन और टू नंबर पे कौन से एलिमेंट्स आएंगे। तो ये आपको जो डायग्राम है वो याद रखना होगा कि सबसे पहले लाइट सोर्स होता है, फिर स्लिट होता है, फिर कर्विटी होता है जिसके अंदर सॉल्यूशन होता है, फिर डिटेक्टर या फिर फोटोसेल, इसके बाद मीटर। तो इसे आपको याद रखना है यहाँ पर।
Question number seventy, point number seventy three से आपको वाटर से रिलेटेड सारे फैक्ट्स मिलेंगे, तो वाटर के रिलेटेड फैक्ट्स आपको याद रखना है। ये आपका लास्ट जो क्वेश्चन है, वो लास्ट जो आपका चैप्टर है आपके ब्लॉक का, वो इसी पर बेस्ड है। सारे क्वेश्चंस आप यहाँ पर देखेंगे। वाटर की हार्डनेस के बारे में यहाँ पर बात की गई है, तो टू टाइप्स की वाटर हार्डनेस होती है, टेम्परेरी हार्डनेस और परमानेंट हार्डनेस। जो टेम्परेरी हार्डनेस होती है वो कार्बोनेट्स या बायोकार्बोनेट्स के कारण हो सकती है, बायोकार्बोनेट्स या कार्बोनेट्स। अब ये कार्बोनेट्स किसके होंगे, तो कैल्शियम या मैग्नीशियम के होते हैं। वहीं पर अगर हम परमानेंट हार्डनेस की बात करें तो ये क्लोराइड या सल्फाइड्स के कारण हो सकती हैं, और ये क्लोराइड और सल्फाइड्स जो होते हैं वो कैल्शियम या मैग्नीशियम के होते हैं, यानी कि कैल्शियम और मैग्नीशियम जो है वो मेन एलिमेंट है, और यहाँ पर बायोकार्बोनेट, क्लोराइड और सल्फेट जो है ये चेंज होते रहते हैं। तो इसके बेसिस पे आपको इसे याद करना पड़ेगा। पॉइंट्स आपके सामने क्लियरली लिखे गए हैं। टोटल हार्डनेस जो होती है वो होती है temporary hardness plus permanent hardness. Ligands के बारे में आपको यहाँ पर बताया गया है। लिगेंड्स तीन टाइप के होते हैं, मोनोडेंटेट लिगेंड, बाइडेंटेट लिगेंड और पॉलीडेंटेट लिगेंड। ये जो क्लासिफिकेशन है लिगेंड्स का वो इस बेसिस पे होता है कि कितने नंबर ऑफ पॉइंट्स पे ये अटैच हो सकते हैं आपके सेंट्रल मेटल आयन में। सभी पॉइंट्स आपके सामने। पॉइंट नंबर 89 की बात कर लेते हैं। रिंकलर्स अजाइड मेथड जो है इसका यूज़ किया जाता है डिजॉल्व ऑक्सीजन को डिटरमाइन करने के लिए वाटर में। ये डेवलप किया गया था 1888 में रिंकलर के द्वारा, याद रखने वाली बात है। 90 नंबर का पॉइंट बहुत ही सिंपल है, छोटा है लेकिन इंपॉर्टेंट है, पिछली बार पूछा गया था। Minimum dissolve oxygen level needed to support a population of fish is 4 ppm। 4 ppm जो डिजॉल्व ऑक्सीजन का लेवल है वो होना चाहिए ताकि आप एक पॉपुलेशन जो है फिश की उसको सपोर्ट कर सको, और ये मिनिमम डिजॉल्व ऑक्सीजन लेवल की बात है। तो ये 90 पॉइंट्स है C H E three L को लेकर के, 40 पॉइंट्स पहले वीडियो में और 41 से लेकर के 90 पॉइंट्स इस वीडियो के अंदर, और यहाँ पर आपका C H E three L का preparation कंप्लीट होता है। आगे हम इसी तरीके से लैब के और भी कोर्सेज हैं उनके लिए preparation करने के लिए नोट्स आपको ला, ला करके देते रहेंगे इसी तरीके से वीडियोज़ के थ्रू। तो इसके लिए आपको करना होगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर हिट करें ताकि आपको हमारे वीडियोस के रिगार्डिंग सारे नोटिफिकेशंस ऑन टाइम मिलता रहे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने वीडियो को तो लाइक कर ही दिया होगा। तब तक के लिए स्टे ट्यून। जय हिंद, जय भारत।